दोस्तो मुहम्मद रिजवान कर रहे थे टाइम पास तो साकीबल हसन का फूड पड़ा गुस्सा और गेन फैक के मारी दोस्तो अपने आकरमक वेवार के लिए दुनिया भर में मशूर बांगलादेश क्रिकेट टीम के दिगज और राउनर साकीबल हसन का गुस्सा एक बार फिर मैदान में देखने को मिला है दोस्तो इस बार उनके शिकार और कोई नहीं बलकि पाकिस्तान के स्टार विकेट कीपर मुहम्मद रिजवान बने है दरसल ये वाक्या रावल पिंडी टेस्ट के पांचवे दिन देखने को मिला बांगलादेश की तरफ से साकीबल हसन पारी का 33 ओवर डाल रहे थे उनके सामने अब्दुल्ला शफिक के साथ मुहम्मद रिजवान क्रीज पर मौजू थे हसन ने जियों ही गेंद बाजी करने शुरू की तियों ही रिजवान पीछे मुड़कर कुछ देखते हुए नजर आई यही बात बांगला देशी और राउंडरों को बिल्कुल नहीं पची उनकी शिकायत थी कि इतना समय लेने के बाद भी रिजवान सही समय पर तयार क्यों नहीं हो पाए है जिसके बाद उन्होंने गुसे में गेंद को विकेट के पीछे विकेट कीपर के हातों में फैक दिया अच्छी खबर यह रही कि गेंद रिजवान के चेहरे पर नहीं लगी नहीं तो मामला कुछ और जादा बिगड़ जाता दोसों साकीबुलहसन के इस हरकत से रिजवान भी अचंबित नजर आए इस बीच मैदानी अमपायर को भी साकीबुलहसन से सवाल करते हुए देखा गया था यहां हसन के इशारों से साफ नजर आ रहा था कि वो अपनी गलती से दुखी है और उन्होंने हाथ हिलाते हुए माफी भी मागी थी हलाकि रिजवान की तरफ से की गई गलती कोई भी इग्नोर नहीं किया कर सकता था मौझूदा समय में बांगलादेश की टीम इतिहासिक जीत के करीब पहुँच गई थी और इतिहासिक जीत दर्ज करी है पांगलादेश ने पाकिस्तान को पूरे 10 विगेट से हरा दिया है जो की बहुत ही बड़ा इतिहास में पांगलादेश ने नाम दर्ज कर लिया पाकिस्तान को उसकी सरजमी में हराना वो भी 10 विगेट के तो बहुत चीज़े हुई लेकिन हम बात करें साकी बुलहसन बहुत चीज़े कर चुके हैं उनके पास discipline की उनमें कमी हमेशा दिखाई देती है और साकी बहुत कई बार वार्निंग भी मिल चुकी है लेकिन वह अपनी हरकतों से बिल्कुल नहीं खिलाडी है बहुत टाइम से बंगनादेश की तरफ से खेल रहे है अब तो क्या ही है उनका करिया थोड़ा टाइम गौर बचाए आप तो अच्छे जाते जाते अच्छा विभार करके तो जाना चाहिए ना उनको वो हमेशा ही ऐसा ही विभार करते हैं उनका किसी भी खिलारी के लिए दोस्तों आपकी क्या रहा है कॉमेंट करके जरू बताए वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दे